तो सभी का स्वागत है आज के ज्ञान सत्र में। जितने भी मास्टर्स जुड़े हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया। और आज का हमारा टॉपिक है subconscious माइंड का जादू, यानी कि अवचेतन मन का जादू। तो देखते हैं क्या है इसमें आप सभी के लिए इस सत्र में। तो मैं अपना शेयर करती हूँ। दिख रहा है सभी को? दिख रहा है?
Yes ma'am. Radhe Radhe.
Radhe Radhe. तो subconscious माइंड यानी कि आपका अवचेतन मन। जितने भी हम नॉर्मल अवस्था में अपने आप को देखते हैं तो हम अपनी आंखों से इस दुनिया को देखते हैं। तो हमारे पास दो मन है। तो कोई मुझे बताएगा कि आप अपने माइंड और ब्रेन में से क्या समझते हैं, क्या है माइंड और ब्रेन? क्या ये दोनों अलग-अलग हैं या एक ही हैं या एक के अंदर दूसरा है? तो जब हम माइंड और ब्रेन की बात करते हैं, ये इंग्लिश के शब्द हैं। जिसको हम माइंड कहते हैं वो हमारा मन है, और जिसको हम ब्रेन कहते हैं वो मस्तिष्क है। यानी कि जब जैसे कि अगर हम एक कंप्यूटर को देखें तो कंप्यूटर का एक चीज होता है, आप ये जो देख रहे हैं ब्लैक सी चीज जो देख रहे हैं, एक बॉक्स होता है, एक मॉनिटर होता है, कीबोर्ड होता है, और आप सारी इनपुट जो है कीबोर्ड से देते हैं, वो मॉनिटर पर दिखता है, और जो भी इसकी प्रोसेसिंग होती है वो इसके अंदर होती है। इसको प्रोसेसिंग यूनिट कहा जाता है। तो अगर ये खाली डिब्बा होता जिसके अंदर कुछ ना कुछ प्रोग्राम है, तो ये जो खाली बॉक्स आपको दिख रहा है, जो इसका हार्डवेयर है, वो हमारा ब्रेन है। यानी कि ब्रेन एक शरीर का एक ऐसा अंग है, बहुत इंपॉर्टेंट मस्तिष्क, जिसके अंदर आप हड्डी, मांसपेशियां सब देखते हैं। इसके अंदर जो मन है और मन के अंदर जितने भी आपके बचपन से लेकर अब तक का जो ज्ञान है, जिसको हम यादें कहते हैं, मेमोरीज कहते हैं, आपकी दिन प्रतिदिन करने की हैबिट्स हो गई, ये सारा का सारा चीज जो है वो मन में आता है। तो माइंड क्या है, एक तरह का प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर है। इसमें बचपन से सीखे हुए आपके शब्द हैं, कुछ अंक गणित है, आपने जो पहाड़े सीखे हैं, टोटल करना सीखा है नंबरों को, कुछ लिस्ट होंगी आपके पास, शॉपिंग लिस्ट होगी, कुछ मेमोरीज होंगी, कहीं घूमने गए होंगे, कुछ रंग बिरंगे रंग होंगे, किस तरह के कपड़े आपने पहने, इन सभी रंगों के बारे में आपको पहचान है, कुछ सपने हैं आपके, कुछ आपके ड्रीम्स हैं, कुछ आपके एम्बिशंस हैं, कुछ इसमें गाने हैं। तो हर तरह का जो इंफॉर्मेशन है, जिसे हम कहते हैं ऑडियो विजुअल, यानी कि कुछ तो ऑडिटरी है, आपको आज भी आपके दादा नानी सभी की आवाजें याद हैं, चाचा चाची, संगीत में कोई भी वाद्य यंत्र बजता है आप अच्छे से पहचान लेते हो, कोयल बोल रही है या तोता बोल रहा है ये भी आप जान जाते हो। तो सभी का जो भंडार है इंफॉर्मेशन का, वो इस मस्तिष्क के अंदर है।
तो ये ये बहुत बड़ी एक मूवी बनी जिसका नाम था SECRET, जिसमें इस जादू के बारे में बताया गया कि अब तक जिस रहस्य को किसी ने नहीं जाना वो रहस्य क्या है। वो रहस्य है हमारा अवचेतन मन। अवचेतन मन एक ऐसी शक्ति है जो हमारे अंदर भीतर है और इस शक्ति को जब तक आप उजागर नहीं करते तब तक आप एक सुप्त अवस्था में रहते हो। जिस दिन ये जागृत हो जाती है, आप इसका मन का इस्तेमाल करना जान जाते हो, आप दुनिया में कुछ भी हासिल कर सकते हो। यानी कि आपने देखा होगा अरुणिमा, जिनके पैर कट गए थे, फिर भी उन्होंने हिम्मत करके पूरी पर्वतारोही को उसकी चढ़ाई की, यानी बिना पैर के हैंडीकैप्ड होते हुए भी एक पर्वत को चढ़ी। तो अगर आप अपने अवचेतन मन को इस तरह प्रोग्राम कर लो तो आप दुनिया के किसी भी चीज को हासिल कर सकते हो। तो ये SECRET इस मूवी में बताया गया कि अब तक जिस रहस्य को छुपाया गया वो था हमारा अवचेतन मन। तो क्या आप में से कोई भी ने अवचेतन मन को ढूंढा है या बता सकता है कि किस हमारे मन के किस कोने में वो मन होता है या कैसे हम इसको ढूंढ सकते हैं? तो चलिए एक एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं और देखते हैं क्या हम अपने मन को ढूंढ पाते हैं कि नहीं। तो एक ऐसी एक्सरसाइज करते हैं जिसमें हम देखते हैं अपने अवचेतन मन को। तो सभी लोग आज अपने जो भी आपके नाना नानी का घर है वहां पर पहुंच जाइए और वहां से हम अपने घर को लौटेंगे। ठीक है, तो आंखें बंद कर लीजिए, एक गहरी सांस लीजिए और सोचिए आप अपने नाना या नानी के घर से अपने घर को लौट रहे हैं। तो जिस भी वाहन में आप लौट रहे हैं उस वाहन को देखिए, वो आपका एरोप्लेन या बैलगाड़ी या ट्रेन या पैदल आ रहे हैं, रिक्शा, बस, जहां से भी आ रहे हैं उस वाहन को देख लीजिए। अब वाहन जिस रास्ते से भी निकला है उस रास्ते को अच्छे से गौर से देखिए कि उस रास्ते में क्या-क्या चीजें आपको मिली। क्या आपने हॉस्पिटल देखा, स्कूल देखा, विद्यालय देखा, मार्केट देखा, मंदिर देखा या खेत खलियान देखते हुए आप अपने घर तक लौट रहे हैं। कौन सी सड़क ली, कौन से ट्रैफिक सिग्नल से आप क्रॉस हुए और सब कुछ वाहनों के बाद आप अपने बिल्डिंग या अपने घर तक पहुंच गए। जैसे ही आप अपने घर के बिल्डिंग के बाहर खड़े होते, अपने घर के दरवाजे के बाहर आप घंटी मारते हैं, आपका कोई ना कोई परिजन दरवाजा खोलता है, आपका स्वागत करता है। आप थके हारे आते हैं और अपने ड्राइंग रूम में या बैठक में बैठ जाते हैं। आपका परिजन आपको एक गिलास पानी ला कर देता है। उस पानी के गिलास को निहारते हुए एक घूंट पानी लीजिए और आप अपने घर में अपने रसोई की तरफ जाते हैं और वहां से एक चाकू निकालते हैं। फ्रिज की तरफ जाइए, वहां से एक नींबू को निकालिए। नींबू का रंग देखिए, पीला है, नीला है, हरा है या ब्राउन या सूख गया है नींबू। उस नींबू को काट के आधा पानी में डाल दीजिए और एक टुकड़ा अपने मुंह में रख लीजिए और मुझे बताइए किस किस को नींबू का स्वाद आया।
अगर आपको मुंह में खटास आ गई है तो फ्रिज की तरफ दोबारा जाइए, वहां से कोई मिठाई निकालिए और अपना मुंह मीठा करते हुए फिर से यहीं पे आ जाइए, इस सत्र में लौट कर आ जाइए और अपने आंखें खोलिए, देखिए आपके हाथ में ना तो नींबू है और ना ही कोई मिठाई है, फिर भी हमें इस चीज का स्वाद आ गया है। तो कोई भी शेयरिंग कर सकता है, रेखा जी, मीना जी, कि क्या आपको नींबू या मिठाई में से किसी का भी स्वाद आया? आप अनम्यूट करके बोल सकते हैं।
मैम मुझे दोनों का स्वाद आया, मीठा का भी और नींबू का भी।
वेरी गुड। तो ये कैसे हुआ मुझे ये बताइए। आप तो मेरे साथ बैठी हुई हैं सत्र में, ना तो आपके हाथ में नींबू है ना मिठाई है, तो ये कहाँ से हुआ? और आपको क्या सारा रास्ता याद था? रास्ता आपने देखा मन से?
Yes ma'am.
दिखा नाश्ता क्या उतनी
वेरी गुड। क्या दिखा आपको? मंदिर दिखा, म, क्या दिखा आपको?
फिर से।
मैम एक रास्ते पे हम गाड़ी पे आ, गए भी थे और उसी रास्ते पे आए हैं। जाते वक्त भी मैंने एक बेल का पेड़ देखा और आते वक्त भी उसी बेल के पेड़ में पेड़ से होते हुए आए हैं हम। और एक मंदिर देखा, एक हनुमान जी का मंदिर है और जंगल के रास्ते में होते हुए घर आई हूँ। मेरी बेटी ने मुझे एक गिलास पानी दिया, पहले गेट खोला, एक गिलास पानी दिया, फिर मैंने उस पानी को पी के फिर किचन में आई तो फ्रिज तो है नहीं मैम, टोकरी में से नींबू निकाली और निकालते हुए मैंने हरा भी देखा, पीला भी देखा, लेकिन पहले मेरे मन में आया जो पीला है उसी को काटना है मुझे, और जैसे बताया आपने वैसे ही काटा मैंने और अपने मुंह में रखा।
ओके। <laughs> वेरी गुड।
और फिर खट्टा भी लगा और जैसे नींबू लेने के बाद जैसे टेस्ट आता है वैसे ही आया है। और मीठा भी लिया, मीठा तो मेरा मन पसंद है, उसको भी मैंने ले लिया, बहुत मजा आया।
तो सिर्फ कल्पना मात्र करने से ही जब नींबू का और मिठाई का स्वाद आ सकता है, तो इसी कल्पना को क्या आप बदल कर अपनी कोई ख्वाहिश या डिजायर को पूरा कर सकती हैं? है न, है ना?
Yes ma'am.
तो ये है हमारे अवचेतन मन की शक्ति या अवचेतन मन का जादू। यानी हम यहाँ बैठे बैठे अपनी नानी दादी की आवाज को पहचान सकते हैं। हमारे अंदर इतनी शक्तियां हैं, इतनी चीजें हैं कि हम अपने माइंड को प्रोग्राम कर सकते हैं। इसी कल्पना से हम कितने ही देश और कितने ही अ, अनेकों अनेकों गांव, अनेकों अनेकों ब्रह्मांड की यात्रा कर सकते हैं। तो ये है अवचेतन मन की शक्ति, जबकि हम यहीं इसी शरीर में यहीं बैठे हैं और हमारा मन पता नहीं कितनी जगह पे उड़ के आया। तो कौन बलवान है, कंप्यूटर या मन?
मन।
यस, क्योंकि एक इंसान ने ही कंप्यूटर को बना, भला ही कंप्यूटर में अधिक शक्ति हो कैलकुलेशन करने की या डाटा को स्टोर करने की, पर हमारे मन जितनी शक्ति कंप्यूटर में भी नहीं है। परंतु मानव के साथ क्या प्रॉब्लम है, मानव को इस नॉलेज या इस शक्ति के बारे में पता नहीं है। इसलिए कहा जाता है, साइंटिस्ट कहते हैं आप अपने मन का दो परसेंट भी यूज नहीं करते। इतना विशाल तो आपका मन है, आप बैठे बैठे पता नहीं क्या कर सकते हो इस मन से, ये आप जानते ही नहीं। तो आज जानते हैं कि इसमें और क्या-क्या शक्तियां हैं और क्या-क्या इसका जादू है।
तो हमने यहाँ पर नींबू को देखा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं हमारा मन और क्या-क्या करता है। तो जब भी हम अपने मन के विचारों को देखते हैं तो हमारे अंदर विचार कैसे बनते हैं ये हमने कभी सोचा नहीं। जैसे आप मुझे देख रहे हो, ये एक आपका आज के दिन का पहला विचार है। अगर आपने मुझे पहले कभी ना देखा हो तो पहली बार देखना एक विचार हुआ, यानी जो हम अपनी पांच इंद्रियों से इंफॉर्मेशन लेते हैं वही एक थॉट को क्रिएट करते हैं। जैसे ही विचार क्रिएट हो जाता है, यानी आपने मुझे देखा, उसके बाद हम क्या करेंगे, मैं कैसे दिखती हूँ, मेरे रंग रूप कैसा है, मेरा रंग सांवला है गोरा है, वो सब आप देखेंगे, मेरी आवाज कैसी है और मेरा नेचर कैसा है वो भी आप महसूस कर पाएंगे कि ये सौम्य है, तेज बोलने वाली है या अच्छी नहीं है, धूर्त है। जो भी आपका डिसीजन होगा आपके माइंड में एक पिक्चर छप जाएगी। उसके बाद आपका मन एक जजमेंट की तरफ जाएगा, हाँ ये लेडी ऐसी है, ये लेडी ऐसी है। आपका मन एक जजमेंट की तरफ जाता है और आप एक धारणा भी बना लेते हो कि अंजना जी ऐसी है। उसके बाद आपके मन को क्या करते हैं, ये मन ये वाली याद को एक मेमोरी बना देता है और आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में चला जाता है। अब अगली बार मैं जब आऊंगी तब आपको ये जरूरत नहीं है कि इस लड़की का नाम अंजना है बताने की, क्योंकि आपके मन ने पहले ही उस चीज को स्टोर कर लिया है। तो एक सेकंड नहीं लगता मन को फट से वही इंफॉर्मेशन दोबारा लेकर आने की कि इस लेडी का नाम अंजना है। तो यही हमारे साथ होता है, एक ही बार इंफॉर्मेशन को वो स्टोर करता है। इसलिए बचपन में जितनी भी चीजें आपने की होंगी, जैसे आपने साइकिल सीखा होगा, स्विमिंग सीखा होगा, रस्सी टप्पा, वो आप जिंदगी भर नहीं भूलोगे। क्योंकि कहा जाता है जब एक शिशु जन्म लेता है वो एकदम कोरे कागज की तरह होता है और जीरो से आठ सात बरस तक उसका सिर्फ जो अवचेतन मन है वो जागृत रहता है। तो जो भी इंफॉर्मेशन आप आठ साल के बच्चे में डालते हो, चाहे आप रामायण डालिए, महाभारत डालिए, जो भी आप डालना चाहते हो, उसको जो सिखाना चाहते हो, वो इतना इम्प्रिंट हो जाएगा कि वो मरते दम तक उस चीज को नहीं भूलेगा। तो इसलिए जब भी वो बच्चा एबीसीडी सीखता है जिंदगी भर नहीं भूलता, है ना। तो इसी को कहते हैं आपका अवचेतन मन जो आपने आठ साल तक विकसित किया। उसके बाद जब आठ साल के बाद क्या होता है, हम स्कूल जाने लगते हैं, हमारा दायरा बढ़ जाता है, हमारे साथ जुड़ जाते हैं, हमारे स्कूल के फ्रेंड्स जुड़ जाते हैं, अलग-अलग रिश्तेदार हमारे साथ जुड़ जाते हैं। तो हमारा दायरा बढ़ गया, दायरा बढ़ने से हमारी नॉलेज बढ़ गई, नॉलेज बढ़ने से हमारी ये दो आंखें जो हैं एक जजमेंट का काम करती हैं, इसको क्रिटिकल कहते हैं या कॉन्शियस माइंड कहते हैं। तब आप जो कार्य कर रहे हैं वही कार्य आप करते रहते हैं और वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में कम जाता है, जो कि सात बरस की उम्र में जो जाता था वो अब कम जाएगा।
तो यदि आप ये ताजमहल देख रहे हैं तो ताजमहल के इर्द गिर्द कम से कम पचास से साठ चीजें हैं जो आप अभी देख रहे हो, है ना। आपकी आँखें तो सब चीज देख रहे हैं, देखो अलग अलग तरह के पेड़ हैं, अलग अलग तरह के इतने सारे फाउंटेन हैं, मीनार है, ताजमहल है, उसमें ताजमहल में नक्काशी है, पत्थर है। तो बारीक से बारीक चीज भी हम लगाएँ तो सौ चीजें होंगी। हमारी आँखें देख तो सब रही होंगी पर याद कुछ भी नहीं कर रहे होंगे हम। तो अगर किसी को ताजमहल के बारे में लिखने को कहा जाए तो किसी दो लोगों का लेख जो है कभी भी एक नहीं होगा, पर ताजमहल तो सेम है, यानी दृश्य तो एक ही है, देख सभी लोग यही दृश्य रहे हैं, परंतु लिख अलग-अलग रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम ताजमहल के बारे में नहीं लिख रहे, हम अपने ताजमहल का अनुभव के बारे में लिख रहे हैं। तो जो भी हम लिखते हैं वो हमारे अनुभव यानी एक्सपीरियंस को लिखते हैं। और एक्सपीरियंस कैसे बनता है? जब हम यहाँ सौ चीजें देखते हैं, हमारे यहाँ पर मन में एक छन्नी लगी हुई है जिसको कहते हैं फिल्टर। तो ये सौ चीजें तो याद नहीं रख सकता, सिर्फ पाँच या छह या सात, ज्यादा से ज्यादा आठ चीजें ही याद रख सकता है। तो वो आठ चीजें ही मन के भीतर जाती हैं, ठीक है। और उसके बाद ये बनती है आपकी धीरे धीरे धारणा, या ये शाहजहां ने बनाया था मुमताज महल के लिए, एक प्यार के लिए बनाया गया मकबरा। या तो ये पहले से ही धारणा है या आपने स्कूल की किताबों से पढ़ा है, तो एक बिलीफ आप इसके साथ जोड़ देते हो। इस तरह ये एक मेमोरी बन जाता है। उसके बाद आप इसको डिस्टॉर्ट भी कर देते हो, यानी कि जब यही अनुभव आप दूसरे को सुनाओगे, आप वैसा नहीं सुनाओगे जैसे ये देखा था आपने। यार क्या मौसम था ताजमहल का, इतना अच्छा, तुमने तो कोई बहुत बड़ी चीज मिस कर दी। यानी उस चीज का अनुभव हम तोड़ मरोड़ के दूसरे को बताते हैं। अब ये तीसरे व्यक्ति को आपने बताओगे, तो शायद अपने पति को, यार कुछ भी मजा नहीं आया ताजमहल देखने में, इतना सुना था। तो आपने फिर एक चीज और मरोड़ दी यहाँ पर। तो आपकी मन की आदत है हर चीज को डिस्टॉर्ट करने की। तो यहाँ पर दूसरा काम ये मन क्या करता है, उसके अर्थ को ही बदल देता है या उसके अनुभव को ही बदल देता है। फिर हम एक जनरलाइज धारणा भी कर देते हैं, यार देखो तो राजा ने प्यार के लिए एक मकबरा बनाया, तो एक जनरलाइज स्टेटमेंट दी कि कोई राजा हो तो शाहजहां जैसे जिसने अपने बेगम के लिए प्यार के लिए इतना बड़ा महल खड़ा किया, तो जनरलाइज स्टेटमेंट देने लग जाते हैं। जैसे कि अगर आप एक जगह पर जाएँ और वहाँ पर आपका पर्स चोरी हो जाए, फिर आप जनरलाइजेशन क्या करते हो, ये यहाँ के तो जगह ही बेकार है, यहाँ तो सब चोर ही रहते हैं। तो अगर एक घटना के होने से आपने पूरे लोकेलिटी को कह दिया कि यहाँ सारे चोर रहते, तो ये हमारा मन इस तरह का खेल खेलता है, हम जनरलाइज कर देते हैं स्टेटमेंट।
कि कितनी बार हम अपनी शक्ल को मिरर में देखते हैं। तो आज हम सिर्फ अपने अंदर भीतर इस subconscious माइंड के जो नकारात्मक चीजें हैं उनके ऊपर आज काम करेंगे। तो हम ये देखेंगे कि हम एक बेहतर इंसान कैसे बन सकते हैं, हमारे इस अवचेतन मन में जितनी भी धारणा है इनको हम कैसे अपने शरीर से बाहर निकाल सकते हैं, कैसे हटा सकते हैं, इसके ऊपर हम आज बात करें। मैंने कहा जैसे कि हम किसी को देखते हैं, हमारे मन में पहले ही क्या आ जाता है, एक पिक्चर आ जाती है हाँ कि ये व्यक्ति ऐसा है। और जब हम अपने बारे में करते हैं तो हम कहते हैं नहीं यार मैं तो ऐसा ही हूँ, मेरे से तो होगा ही नहीं, आज मैं बहुत थकी पड़ी हुई हूँ, मैं थोड़ी ये काम कर सकती हूँ। तो आप अपनी बार कितनी बार तो आप अपने शरीर को देखकर भी गलानी करते हो, भगवान ने मुझे कितना मोटा बनाया, मुझे काला बनाया, मुझे ऐसा शरीर दिया। तो कितनी बार आप अपने आप को सॉरी फील करते हो, यानी अच्छा नहीं लगता आपको देखने के लिए, है ना। कि कुछ लोगों ने कह दिया उसी को दिल से लगा लेते हो, यार ये तो बहुत तेज बोलती है, ये तो जबान में ही ऐसे है। बस आपने उसके एक कहने से अपनी धारणा बना ली कि मैं तो ऐसे ही हूँ। तो कितनी बार लोगों के नेगेटिव सेल्फ टॉक से आप अपने आप को हानि पहुंचाते हो, अपने व्यक्तित्व को हानि पहुंचाते हो, है ना। किसी ने आपको, जैसे मुझे किसी ने कहा स्टूपिड गधा, तो मैं अपने आप को मान लूं क्या मैं स्टूपिड गधा हूँ? तो ये चीजें होती हैं जब हम एक हीन भावना से पले बड़े होते हैं, तो हम उसको पूरी जिंदगी उस हीन भावना से पले बड़े रहते हैं। तो इसको हम कहते हैं सेल्फ टॉक, यानी हमारे भीतर की जो आवाज है उस आवाज को लेकर हम अपनी ही एक अलग से धारणा बना लेते हैं। तो हमें क्या करने की जरूरत है आज की डेट में इस सेल्फ डाउट को हटाने के लिए, हमें इस नेगेटिव सेल्फ टॉक को चैलेंज करने की जरूरत है। एक पेपर पेन लिखिए और उसमें सारी नकारात्मक तक जो जो आपके मन में आ रहे विचार उनको लिखिए कि ये मेरा मन कह रहा है कि मैं अच्छी नहीं हूँ, मैं कोई काम करने में निपुण नहीं हूँ, मैं काम करना बहुत धीरे करती हूँ, मेरे से कोई काम अच्छा होता ही नहीं, हर चीज मेरे हाथ से गिरती रहती। तो जो भी आपकी चीजें हैं उनको आप लिखिए। अब इसी के ऑपोजिट एक अच्छा सेंटेंस लिखिए। अगर हर चीज आपसे गिरती है तो नहीं, मैं हर चीज को संभाल लेती हूँ, इसका आपको ऑपोजिट सेंटेंस लिखना है और इसी को बार बार दोहराना। जैसे आज हमने दोहराया, बार बार कोई चीज को दोहराते, जैसे हम टेबल्स दोहराते थे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, बचपन में जो भी चीज हम रिपीट करते थे वो हमारे माइंड में छप जाता था। इसी तरह अब हमें नेगेटिविटी से पॉजिटिव चीजों को दोहराने की जरूरत है। तो इसी को जर्नलिंग कहते हैं। और आपको जो आपके पास है, हाँ भगवान ने मुझे नाक दिया है, एटलीस्ट मैं ब्रीथ तो कर सकती हूँ, दो आँखें दी है, मैं दुनिया को देख तो सकती हूँ। कितने सारे लोग तो जीवन में अंधे हैं, तो संसार को देख ही नहीं सकते। तो इन दो सुंदर आँखों को आपकी सुंदरता के ऊपर नहीं परंतु उसकी उपयोगिता पे आपको धन्यवाद देने की जरूरत है।
हाँ, भगवान ने मुझे इतना अच्छा मस्तिष्क दिया, इतनी अच्छा इंटेलिजेंस पावर दिया, इतना अच्छा ज्ञान दिया कि मैं दूसरों के साथ साझा कर सकती हूँ। तो ये चीजें जो आपके अंदर अच्छी हैं वो आपको बोलने, भगवान ने मुझे दो हाथ दिए, मैं कितने अच्छे कर्म कर सकती हूँ, मैं सब्जी काट सकती हूँ, लोगों को खाना दे सकती हूँ, खाना बना सकती हूँ। तो क्या क्या यूटिलिटी है उसका आपको बार बार ग्रैटिट्यूड देने की जरूरत है। आपने देखा होगा कितने लोग, कितने जवान कितने एक्सीडेंट में अपने हाथ पैर खो देते हैं, तो उनसे तो आप कहीं गुना बेहतर हैं। तो अपने आप को आज इतना उठा दीजिए और उस प्रभु का तहे दिल से धन्यवाद दीजिए कि आभार प्रकट करिए कि आपको बहुत कुछ दिया है। तो इसी तरह आप अपने आप को आइडेंटिफाई करिए कि कौन से आपके ऐसे मन में नेगेटिव थॉट्स हैं और उनको हमें पॉजिटिव से रिप्लेस करने की जरूरत है। अब यहाँ पर आता है दूसरी नकारात्मक भावना हमारे अंदर बहुत टाइम से होती है और वो है डर। कई बार हमें भूतों का डर होता है, कई बार हमें ऐसे लगता है कोई हमारा पीछा कर रहा है, कई बार हम अपने ही रिश्तेदारों से डर जाते हैं। तो ये चीजें जो हैं हमें भगवान ने जो दी हैं, तीन डरों के साथ पैदा किया। एक तो जीवन का डर, यानी कि कब हमारी मृत्यु हो जाएगी, कोई हमें मार ना दे, तो इसका डर रहता है, फियर ऑफ सर्वाइवल। दूसरा होता है फियर ऑफ अननोन। अननोन मतलब अज्ञात, यानी कि ऐसी जगह पे जाना जहां हमें उसका पता ही नहीं, या आप एक जंगल में जा रहे हो, वो जगह आपने कभी गए नहीं, तो वहां पे आपको हमेशा फियर ऑफ अननोन, आगे क्या होने वाला है, इसका हमेशा डर रहेगा। और तीसरे डर के साथ जो हम पैदा होते हैं वो है फियर ऑफ हाइट। इसलिए जब भी आपने देखा होगा बच्चे को ऊपर उछाल देते हैं, वो बहुत डर जाता है, क्योंकि उसको ऊंचाई से डर लगता है, कहीं वो गिर ना जाए वो। तो ये फियर होते हैं। इसके अलावा जितने भी फियर हुए हैं आपके, वो मन के भ्रम हैं और वो आपने पाले हैं। तो फियर का अगर हम फुल फॉर्म देखें, एफ का मतलब फॉल्स एविडेंस अपीयरिंग रियल, यानी कि जो चीज है ही नहीं वो आपका मन की भ्रांति है और वो चीज आपको दिखाई दे रही है। तो जब भी आपको किसी चीज से भी डर लगे, इसलिए ध्यान करना बहुत जरूरी है। अपने मन को सांसों पे लेकर आइए, अपने माइंड को रिलैक्स करिए। और एक गुरु मंत्र है, एक वर्ड है इंग्लिश का, एस टी ओ पी। जब आप अपने मन को स्टॉप का कमांड दे देते हैं तो आपकी सारी नकारात्मक ऊर्जा या नकारात्मक विचार रुक जाते हैं, क्योंकि कभी हमने मन के ऊपर हावी होना सीखा ही नहीं। तो जब तक आप अपने मन को कमांड नहीं देंगे, मन तो भागता रहेगा, चलता रहेगा और दौड़ता रहेगा, एक विचार के बाद दूसरा विचार। तो आपको अपने मन को लगाम देने की जरूरत है। S T O P stop जैसे ही बोल देते हैं, आपकी सारी की सारी नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है, आप वहीं स्थिर हो जाते हैं। इसी तरह आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं।
आप अपने डर के आगे सामना कर सकते हैं। तू मुझे क्यों डरा रहा है, किस चीज का डर है, मैं अगर इसके आगे चला जाऊंगा तो क्या है। तो जब आप अपने डर का सामना करते हैं वो डर भाग जाता है। तो आपको धीरे धीरे स्मॉल स्टेप्स लेने की जरूरत है। जैसे मुझे तैरना नहीं आता, परंतु जब मैं राफ्टिंग गई तो उसने कहा आपको पानी में उतरना है। अब डर तो लग रहा था, पर अगर मैं उस डर का सामना नहीं करूंगी तो मैं वहीं बैठी रहूंगी। तो मैंने कहा चलो करके तो देखते हैं क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा। तो उसने मुझे जब उतारा तो मैं तो डूबी ही नहीं, क्योंकि मैंने तो लाइफ जैकेट पहना था। तो इस तरह जब तक अगर हम कदम नहीं उठाएंगे, अगला स्टेप नहीं लेंगे, हमें कैसे पता कि वो चीज संभव है या असंभव है। तो कुछ भी नहीं हुआ और डर के आगे हमने जीत पा ली। तो इस तरह जब तक आप स्टेप्स नहीं उठाओगे, आपके अंदर वो जो करेज है वो बाहर ही नहीं निकल के आएगा। आपकी जो अंदरूनी शक्ति है आप उसको हमेशा दबाते रहोगे। इसलिए कुछ ना कुछ हमें जीवन में ऐसा करना चाहिए जो एडवेंचरस हो। और कितनी बार तो हम ये देखते हैं कि जो हमारी नकारात्मक भावनाएं होती हैं वो किस तरह की होती हैं। हम दिन भर में क्या इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, ये सारी चीजें हमारे अवचेतन मन में चली जाती हैं। तो क्या हम न्यूज देख रहे हैं, या हम चोरी चकारी के सीरियल देख रहे हैं, आहट देख रहे हैं, क्राइम देख रहे हैं, तो ये जितनी भी ऊर्जा आप जा रहे हो, मैंने आपको कहा कि हमारा मन और आंखें तो सब कुछ देख रही हैं, अब ये स्टोर क्या कर रहा है ये हमें नहीं पता। तो हम देखते तो सब चीजें हैं, अगर हमारा subconscious माइंड जागृत हो जाए तो पता नहीं कितनी इंफॉर्मेशन वो स्टोर करता है। और जो हमारी इनर क्रिटिकल वॉइस है वो कितनी बार हमें कहती है कि तुम तो ये काम कर ही नहीं सकते, तुम तो कोई गलती ही नहीं कर सकते, तुम तो लायक ही नहीं हो, कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता, तुम परफेक्ट नहीं हो। तो इस तरह की बातें हमारी नेगेटिव मन जो है, ये ऊर्जा जो है नकारात्मक ऊर्जा हमें देता रहता है। तो ये है आपका कॉन्शियस माइंड और ये है आपका subconscious माइंड। देखने में कॉन्शियस माइंड जो है बहुत छोटा सा है, परंतु ये जो भीतर का जो मन है जिसको हम अवचेतन मन कहते हैं वो पूरा का पूरा विशाल है, जिसमें आपकी आदतें हैं, दुनिया भर की नॉलेज है, ब्रह्मांड का ज्ञान है, कितनी किताबों जितनी भी आपने पढ़ी हैं उसकी मेमोरीज हैं। तो ये आपका बिलीफ, आपकी हैबिट्स, आपकी धारणाएं, आपके माता पिता से लेकर जितने भी परिजन आज तक आपने देखे, कहते हैं एक लाइफ टाइम में अस्सी हजार लोग आपके जीवन में आते हैं, तो उन अस्सी हजार लोगों की मेमोरीज आपके इस मन में रहती हैं। तो इतना विशाल है ये subconscious माइंड।
अब एक कहानी देखते हैं। ये कहानी है एमा की। आपने कितनी बार कोशिश की होगी कि अभी तो मैं कुछ गुनगुना रही थी, थोड़ी देर बाद में वो धुन भूल जाते हैं आपको, फिर वो भूल वो भूली हुई धुन को याद करना कितना मुश्किल है। तो ऐसे ही एक लड़की है एमा, वो पियानो बजाती है और काफी दिन से एक धुन के पीछे वो लगी हुई है, उसको वो धुन सपने में आती है। अब वो पार्क में जाती है, फिर से वो थोड़ा सा गुनगुनाती है, पर वो पूरी तरह याद नहीं आता। आपके साथ भी कई बार हुआ होगा, आप कुछ याद करते हैं, फ्रिज के पास जाते हैं और फिर भूल जाते हैं, यार मैं क्या लेने आई। तो थोड़ी देर बाद फिर आप रसोई में आते हैं, फिर आपको याद आता है, नहीं मैं तो वो चीज लेने गई। तो इसी तरह एमा के साथ भी हुआ। एक दिन वो पार्क में जा रही थी, उसको एक छोटी सी डिबिया मिलती है, म्यूजिक बॉक्स। जैसे ही वो खिलती है फिर से वो धुन सुनाई देती। अब वो पियानो के पास बजाने की कोशिश करती है, फिर से वो भूल जाती है, फिर से उसको याद ही नहीं रहता। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? कई बार चीजें याद रहती हैं, कई बार आप भूल जाते हैं। उसके बाद धीरे धीरे वो पियानो को बजाती हैं, अपने आंखों को बंद करती हैं और अपने उस सपने को याद करती हैं जहां पर उसको वो धुन सुनाई दी थी। फिर से वो जब म्यूजिक बॉक्स खोला था तब वो धुनाई सुनाई। जब उसने आंखें बंद की और अपने अवचेतन मन की शक्ति को जागृत किया, तब वो खुद ब खुद पियानो पर वो उस धुन को बजाने लगी। तो इस तरह आपकी क्रिएटिव आइडियाज आपके subconscious माइंड में होती हैं। कई बार सपने बहुत सुरीले होते हैं, कई बार हमारी कोई कविता होती है जिसकी रचना हम करना चाहते हैं, कई बार एक तस्वीर होती है जिसको हमें पेंटिंग करनी होती है। तो कोई ना कोई क्रिएटिव आइडियाज वो हमारे अवचेतन मन से छुपी होती हैं और उसे हमें बाहर निकालना होता है। तो इस लेडी ने बाद में इसी संगीत से एक बहुत ही अच्छा मास्टरपीस बनाया जिसका नाम था इकोज ऑफ द subconscious. तो इस तरह इस कहानी में हम ये सीखते हैं कि कितने बार हमारे मन हमें गाइड करता है कुछ करने के लिए, थोड़ी देर हम भूल जाते हैं कॉन्शियस माइंड की वजह से, प्रेजेंट डे की एक्टिविटी से। अगर आप आंखें बंद करके शांत रूप से बैठेंगे तो फिर से वो चीजें आपकी मेमोरीज में आ जाएंगी। तो इसी तरह जब भी आप ध्यान करें, कितने सारे आपको ध्यान में इंट्यूशंस आते हैं, इंस्टिंक्ट्स आते हैं, तो वही चीजें आपको एक्सप्लोर करने की जरूरत है। यही है आपके subconscious माइंड का जादू। तो आज हम देखेंगे कुछ नकारात्मक सेंटेंसेस को रिफ्रेम करने के लिए। उससे पहले देखते हैं जीवन में जीवन देखने की कला, कि हम जिन चीजों को देख रहे हैं क्या हम उसको सही देख रहे हैं कि नहीं। यदि इन चित्रों को देखा जाए, अगर आप सिर्फ काली चीजों पर ध्यान दोगे तब आपको एक चित्र दिखेगा, और अगर आप सिर्फ सफेद चीजों पर देखोगे तब आपको एक चित्र दिखेगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जीवन जीने के लिए आपका नजरिया क्या है। अगर यहाँ पे सफेद चीजों पे ध्यान दिया जाए तो पहले चित्र में आपको दो चेहरे दिखेंगे। अगर मैं सिर्फ काले चीजों पे ध्यान दूं तो यहाँ पर एक फूलदान दिखेगा।
इसी तरह अगर मैं दूसरी पिक्चर को देखूं तो मुझे, अगर मैं सिर्फ काली चीजों पर ध्यान दूं तो ये औरत बहुत ही स्वीट बीस बाईस साल की एक युवती दिख रही है। परंतु अगर मैं सफेद चीजों पर ध्यान दूं तो यहाँ पर आप देखेंगे, ये जो मेरा पॉइंटर है, ये एक बुढ़िया की आंख है, तो एक वृद्ध व्यक्ति या वृद्ध औरत मुझे दिखेगी। ये है, ये है इसकी आंख, ठीक है। तो अगर आप ब्लैक एंड व्हाइट, ये आपके ऊपर है कि अगर कोई बोलता है आज बहुत गर्मी है, आज का तो वेदर ही खराब है, वही वेदर एक किसान के लिए एक गुणकारी होगा, उसकी फसल पकने का टाइम होगा। एक आइसक्रीम बेचने के लिए गर्मी का मौसम सबसे बेस्ट होगा, उसकी सारी आइसक्रीम बिक जाएगी। एक छाता बेचने वाले के लिए सारे छाता बिक जाएंगे धूप की वजह से। तो इस तरह हम जीवन को किस तरह जीते हैं, हम क्या देखते हैं, ये हम पर निर्भर करता है। और जब कोई वाक्य बोला जाता है कि कोई मुझसे प्यार नहीं करता, तो कोई की संख्या अगर हम लिखें तो वो कितने लोग हैं जो मुझसे प्यार नहीं करते, और उनकी अगर हम लिस्ट बनाएं तो मुश्किल से चार या पांच ही लोग होंगे। तो कहाँ की धारणा कि अगर चार पांच लोग मुझसे प्यार नहीं करते, ये साबित करता है कि कोई मुझसे प्यार ही नहीं करता। इसी तरह जो ये वर्ड्स होते हैं इंग्लिश के, nobody, every day, everyone, somebody, someone, everyone, इनकी कोई भी आप नाप तोल नहीं कर सकते, इनको नपा तोल नहीं कर सकते, इसलिए इनको क्वांटिफायर्स कहते हैं कि आप इनकी क्वांटिटी को नाप नहीं कर सकते ना। तो इसलिए ये बेबुनियाद है जब हम कहते हैं कि कोई मुझसे प्यार नहीं करता। तो चलिए देखते हैं किस तरह हम अपने जीवन के नकारात्मक को पॉजिटिविटी में बदल सकते हैं। जब मैं कहता हूं कि या कहती हूं कि मैं कभी जीवन में सफल नहीं हो सकती, I will never succeed, तो आपको क्या बोलने की जरूरत है कि I will learn and grow from this experience and success is within my reach. यानी मैं नित्य प्रतिदिन अपनी अनुभवों से सीख रहा हूं और सफलता बिल्कुल मेरे कदम चूम रही है। अगर मैं दूसरा सेंटेंस लूं जहां पे मैं कहूं I am a failure, कि मैं तो एक असफल व्यक्ति हूं, तो फिर आप क्या कहोगे कि मैं हर बार गलती करता हूं और मैं अपनी गलती से सीखता हूं और अपने आप में सुधार लाता हूं हर बार। जब मैं ये कहती हूँ I am not good enough, मेरे अंदर तो कुछ भी अच्छा नहीं है, तब आप कह सकते हो नहीं, मेरे अंदर वो चीजें सामर्थ्यवान हूं और सफलता के मैं लायक हूं और मैं सबसे बेस्ट काम कर रहा हूं, अपना सबसे निपुणता वाला काम कर रहा हूं।
जब मैं कहती हूँ दिस इज इम्पॉसिबल, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो असंभव कार्य है, तो मुझे क्या कहना चाहिए कि ये एक चुनौती भरा काम है और मैं कोशिश करूंगा कि इसको मैं छोटे छोटे कदमों के से, छोटे छोटे अचीवेबल स्टेप से इसको पूरा कर सकूं। जब मैं कहता हूँ इस बीमारी से तो मैं उभर ही नहीं सकता, आई विल नेवर रिकवर, तो मुझे क्या कहना है, नहीं, मैं अपने स्वास्थ्य के प्रति धीरे धीरे अच्छे अच्छे छोटे छोटे कदम उठा रहा हूँ, रोज प्राणायाम कर रहा हूँ और मेरा स्वास्थ्य सुधर रहा है। अगर मैं कहूँ कि मैं स्टक हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे जीवन में कोई परिवर्तन ही नहीं आ रहा, मैं जहां का खड़ा वहीं हूँ, मुझे मुझे कहने की जरूरत है कि मैं समय समय पर अपने आत्मा का निरीक्षण कर रहा हूँ और अपने जीवन को अलग नजरिए से देख रहा हूँ। जब हम कहते हैं हम उम्र से बूढ़े हो गए, तो हमें कहने की जरूरत है नहीं, मैं अनुभवी हूँ, ऊर्जावान हूँ और ये मेरी जो उम्र है वो मेरे लिए एक वरदान है। जब मैं ये कहती हूँ कि मेरे जीवन में प्यार ही नहीं है या मुझे प्यार पाना ही नहीं आता, तो मुझे क्या कहने की जरूरत है, नहीं, मैं प्यार के लायक हूँ और हर बार मैं अपने आप से, स्वयं से प्यार करती हूँ और यही सही टाइम है मुझे अपने आप से प्यार करने के लिए। इस तरह आप इसकी फोटो ले सकते हैं, आप कुछ सेल्फ अवेयरनेस एक्टिविटीज रोज कर सकते हैं, कुछ एफर्मेशंस रोज लिख सकते हैं, ग्रैटिट्यूड जर्नल बना सकते हैं। जिस तरह मैंने आज आपको बताया, आप उसी के आगे उसके ऑपोजिट सेंटेंस लिख सकते हैं। अपने आप को अच्छे लोगों की संगत में रख सकते हैं, अपने शीशे के आगे सेल्फ कॉन्फिडेंस की एक्सरसाइज रख सकते हैं और कुछ रोज ही ध्यान कर सकते हैं और छोटी-छोटी जो भी आपकी विक्ट्रीज है अपने खुद की पीठ को थपथपा के सेलिब्रेट करेंगे। भले ही आपने आज एक चाय बनाई हो, वाह क्या चाय बनाई है, क्या स्वाद, वाह आज मैंने अच्छे से घर की सफाई की, अपने आप को हमेशा शाबाशी दीजिए। या आज मैंने कितने अच्छे से अपने माँ बाप का ख्याल रखना, सास ससुर का ख्याल रखना। तो किसी का इंतजार मत करिए कि कोई आके आपको तारीफ करेगा या आपको सर्टिफिकेट देगा। आप खुद की तारीफ करने लायक बनिए, खुद को अप्रिशिएट करें, तब आपकी जो वर्दीनेस है वो दिन से दिन बढ़ती जाएगी, आपका चेहरे का नूर बढ़ता जाएगा। क्योंकि आप अब खुद की तारीफ करोगे तभी आप जान पाओगे आपका मन कितना विशाल है, आप कितने विशाल हैं। तो इसी तरह गांधी जी ने कहा कि हमें सत्य, सत्य को पहचानना है, सत्य को उजागर करना है और सत्य का ही साथ देना है। जो सत्य है उसी को जानना है। जब हम बचपन में हमारे माँ बाप ने कहा कि यहाँ पर भूत रहते हैं, तो क्या हमने उस चीज को जाना या वहां जाकर देखने की कोशिश की कि वाकई में ये झूठ था या लोगों की फैलाई हुई बातें थी या तो उस चीज को हमने सत्य मान लिया। तो हमें हर बार इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है, जो हमारी बातें हैं, हमारी धारणाएं हैं, क्या उसमें सत्यता है कि नहीं। जब हमें उसकी नॉलेज हो जाती है और उस धारणा को हम बदल सकते हैं, क्योंकि हमारे धारणा ही हमारे विचार बनते हैं, हमारे विचार हमारे शब्द बनते हैं, हमारे शब्द ही हमारे कर्म बनते हैं और हमारे कर्म ही हमारी आदतें बनती हैं, हमारे आदतें ही हमारे गुण बनते हैं और हमारे जो अच्छे गुण होते हैं वही हमारे भाग्य को लिखते हैं। तो हम अपना भाग्य बदल सकते हैं अगर हम इसी लैडर पर उल्टे चलें, यानी कि विचारों को बदलें तो ध्यान के द्वारा हम अपने भाग्य को भी बदल सकते हैं। तो इसलिए साइंटिस्ट कहते हैं कि आप अपने अवचेतन मन को कुछ जानते ही नहीं हो, आप इसका हार्डली टू परसेंट ही यूज करते हो। यहाँ पर हम ग्रैटिट्यूड देंगे और यहाँ पर subconscious माइंड का जो जादू है खत्म होता है। तो आज आपने कुछ सीखा, आशा करती हूँ इस कहानी से कुछ सीखा, ठीक है, कुछ नकारात्मक भावनाओं को पहचाना और उनके ऊपर काम करने की जरूर कोशिश करेंगे।